इस पाउडर का उपयोग गैस की समस्या में किया जाता है। जब किसी को बहुत ज़्यादा गैस की समस्या बनता है, एसिडिटी की समस्या बनता है, कब्ज की समस्या बनता है, उसे हम एक प्रकार से कह सकते हैं बहुत ज़्यादा गैस की समस्या रहता है। ये गैस की समस्या दो महीने, तीन महीने, चार महीने, एक साल, कई दिनों से गैस लगातार बना रहता है, तब उस गैस की समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये पाउडर दिया जाता है पीने के लिए। और इस पाउडर का उपयोग किस प्रकार की दिक्कत या फिर पेट से रिलेटेड या फिर गैस से रिलेटेड किस प्रकार की समस्या, किस प्रकार की तकलीफ मरीज को रहती है, मरीज को क्या दिक्कत, क्या समस्या रहती है, या फिर किस प्रकार का रोग रहता है, या फिर किन किन रोगों में डॉक्टर के द्वारा ये पाउडर दिया जाता है, ये पाउडर पीना कैसे होता है, इस पाउडर का डोज क्या होता है, इस पाउडर को कितने एज से कितने एज तक दिया जाता है, इस पाउडर का कोई साइड इफेक्ट होता है कि नहीं होता है, इसे कितनी मात्रा में लेना चाहिए, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से हिंदी में जानकारी बताएंगे। जैसे कि अगर किसी को बहुत ज़्यादा गैस की समस्या रहती है, आपने देखा होगा जब किसी को गैस की समस्या रहती है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान रहता है, उसका पेट फूला फूला सा हमेशा रहता है, उसको भूख नहीं लगता है, उसके गले से खट्टा मीठा डेकार सा आने लगता है, उसके सीने में जलन की समस्या रहती है, उसके पेट में जलन की समस्या रहती है। तो इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन ठीक करने का काम करता है। यानी ये जो पाउडर है, ये पाउडर इन सारी समस्याओं को जड़ से ठीक करने का काम करता है। पेट में होने वाले एसिडिटी, गैस जैसी समस्याओं को ये पाउडर जड़ से ठीक करने का काम करता है। ये पाउडर आपके वोवेल मोमेंट को इंक्रीज करने का काम करता है। यानी जो स्टूल, यानी जो हमारा फीकल मैटर होता है, यानी वो पास नहीं हो पाता, यानी उसके मूवमेंट को, यानी इंटेस्टाइनल को, इंटेस्टाइन के अंदर का बढ़ाने का काम करेगा। जब किसी को गैस यानी एसिडिटी की समस्या रहती है तो उसमें उसे क्या क्या दिक्कत होता है, जैसे कि उसके सीने के नीचे काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहता है, उसके और पेट में काफ़ी ज़्यादा एक प्रकार से ऐंठन के जैसा महसूस बना रहेगा, उसका पेट हमेशा फूला फूला रहेगा, उसको भूख नहीं लगेगा और वो खाना खाने बैठेगा तो उसके गले में एक प्रकार से खाना भरा भरा के जैसा महसूस होगा, खट्टी मीठी डकार आएंगी, हार्ट बर्न की समस्या रहेगा और जैसे कि उसके पेट में अजीब अजीब तरह से गुड़गुड़ाहट की आवाज़ आएंगी, उसका पेट सही नहीं रहेगा, उसे कब्ज की समस्या बना रहेगा, वो जैसे ही वो खाना खाएगा तैसे वो दस्त के लिए जाएगा। और जैसे कि जब किसी को गैस बनता है, एक प्रकार से गैस बहुत ज़्यादा बनता है, तो कई बार क्या होता है कि उसके सिर में भी काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या होने लगता है, उलझन होने लगता है, एक प्रकार से उसे बेचैनी होने लगता है। तो इन सारी समस्याओं को ये जो पाउडर है एक तरीके से जड़ से ठीक करने का काम करता है। गैस एक ऐसी समस्या है जो आपके पेट से रिलेटेड यानी डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड अगर किसी भी प्रकार की कोई समस्या रहता है तो ये इन सारी समस्याओं को ये पाउडर जड़ से ठीक करने का काम करता है। यानी जो आपके पेट के अंदर गैस बनता है ना, उस गैस की प्रॉब्लम को ये पाउडर जड़ से ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि आपने देखा होगा, जब किसी को गैस बनता है ना तो वो प्रॉपर रूप से डर के नाते खाना नहीं खाता है, क्योंकि उसे लगता है ना कि जैसे वो खाना खाएगा तैसे उसे गैस बनने लगेंगी। तो जब उसे गैस बनने लगेंगी तो उसके सीने में काफ़ी ज़्यादा जलन की समस्या हो जाएगा, उसे उलझन, बेचैनी और उसके सिर में दर्द की समस्या हो जाता है। वो कई बार ऐसा सोचने लगता है कि अब हम खाना ही ना खाएं, वो दिन में एक बार खाना खाने लगता है। तो उससे क्या होता है, उसकी जो बॉडी होती है बहुत ज़्यादा वीकनेस हो जाती है। जब वो खाना नहीं खाएगा तो जाहिर सी बात है उसकी बॉडी वीकनेस हो जाएगी, तो उसे बहुत ज़्यादा कमजोरी की समस्या हो जाएगा। तो इससे भी गैस एक प्रकार से इस पाउडर से जो ये सारी समस्या हमने बताया है, इन सारी समस्याओं को ये पाउडर जड़ से ठीक करने यानी एक प्रकार से जो गैस की समस्या है उसे प्रॉपर रूप से ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि जब किसी को गैस बनता है ना तो उसे अब भूख नहीं लगता है, पहली चीज़। अगर उसे गैस बनने की समस्या रहेगा तो उसे भूख नहीं लगेगा, क्योंकि उसका पेट है वो प्रॉपर रूप से सही नहीं रहेगा, उसका पेट सफा नहीं रहेगा। तो पेट सफा नहीं रहेगा, गैस की समस्या रहेगी तो उसे भूख कहाँ से लगेगी, उसको दिन ब दिन उसे भूख नहीं लगेगा। ये भी समस्या होता है जब किसी को गैस की समस्या रहती है। जैसे वो खाना खाएगा ना तैसे उसे दस्त के लिए जाना पड़ सकता है। जब उसे गैस की, उसका पेट हमेशा फूला फूला सा रहेगा, पेट में दर्द रहेगा, मरोड़ के जैसा बना रहेगा, उसके सीने में जलन की समस्या रहेगी। इसके अलावा उसे गैस के कारण और भी समस्या होता रहता है। तो इन सारी समस्याओं को ये जो पाउडर है, ये जो चूरन है, ये जड़ से ठीक करने का काम करता है। ये पाउडर कमज़ोर पाचन शक्ति को बढ़ाने का काम करता है, यानी ये जो पाउडर है ये पाचन शक्ति को मजबूत बनाने का भी काम करता है ये पाउडर। जैसे कि जब हमारी पाचन शक्ति कमज़ोर रहेगी तो हमें दस्त, एसिडिटी जैसी समस्याएं बनी रहेंगी, जिससे हमारा जो बॉडी है वो कमज़ोर हो जाएगा, जिससे हमें और सारी बीमारियां हो जाती हैं। तो इन सारी समस्याओं को ये जो पाउडर है ठीक करने का काम करता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं ये जो पाउडर है इसे यूज कैसे करना होता है। डॉक्टर के द्वारा इसे किस प्रकार से डोज निर्धारित करके, कैलकुलेट करके मरीज को लेने के लिए बताया जाता है। जैसे कि जो इस पाउडर का डोज होता है वो डॉक्टर के द्वारा मरीज के एज, उसके बॉडी वेट और उसकी दिक्कत और उसकी समस्या और उसकी परेशानी को देखते हुए डॉक्टर इस पाउडर का डोज निर्धारित करके पीने के लिए बताते हैं। जैसे कि जो एडल्ट में इसका डोज होता है ये, ये पाउडर का, वो दो चम्मच आधे गिलास पानी में डाल करके यानी गुनगुने पानी में डाल करके पीने के लिए बताया जाता है। ये पाउडर दिन में दो से तीन बार मरीज की स्थिति और उसके कंडीशन को देखते हुए इस दवा का डोज डॉक्टर निर्धारित करके पीने के लिए बताते हैं। चलिए अब हम आपको इस पाउडर के साइड इफेक्ट के बारे में बताते हैं। इस पाउडर का क्या-क्या साइड इफेक्ट देखा गया है। जैसे कि इस पाउडर का कोई भी खास साइड इफेक्ट नहीं होता है, बट अगर आप इस पाउडर को ओवरडोज की मात्रा में लेंगे तो आपका पेट खराब हो सकता है, आपको बहुत ज़्यादा नींद की समस्या आ सकती है, आपके सिर में दर्द हो सकता है, आपको नोजिया वोमिटिंग की समस्या हो सकता है। इसके अलावा आपको और भी समस्या हो सकता है। gas की समस्या या फिर पेट की समस्या, पेट से रिलेटेड अगर किसी भी प्रकार की कोई समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये पाउडर काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है। ये पाउडर आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर या किसी भी शॉप पर आसानी से मिल जाएगा। ये में ये जो पाउडर है ये ज़्यादा महंगा नहीं है, ये आप किसी भी मेडिकल स्टोर से आसानी से ले सकते हैं। इसके अलावा यदि आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist के पास आप जाएं, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं, उसके बाद में कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन, कोई भी पाउडर लें। कभी भी आप कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन, कोई भी पाउडर खुद से उपयोग ना करें।